हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हीरो की upcoming bike एंड स्कूटर के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है कि फेस्टिवल सीजन स्टार्ट हो चुका है, तो अब ऐसे में जो है हीरो कंपनी अपनी पांच न्यू प्रोडक्ट को इंडियन मार्केट में लॉन्च करने की तैयारी में लग चुकी है। सबसे पहले मैं बता दूं, इसमें पांच में से कुछ स्कूटर भी है और कुछ बाइक भी आपको देखने को मिलने वाली है। इनमें से कई को डीलरशिप के पास भी देखा गया है और कई को टेस्टिंग के दौरान भी स्पॉट आउट किया गया है। सबसे पहले उसके बारे में बात कर लेते हैं कौन कौन से इसमें आपको बाइक या स्कूटर देखने को मिलने वाले हैं। सबसे पहला जो चीज़ आपको देखने को मिलने वाला, जो नया मॉडल देखने को मिलने वाला, वो है एक्सपल्स का टू हंड्रेड फोर we में आएगा। और जो सेकंड है वो है स्ट्रीम का वन सिक्सटी आर ब्लैक एडिशन में रहने वाला है। थर्ड जो है प्लेजर प्लस एक्सटेक में आने वाला है। फोर्थ जो है ये स्कूटर होने वाला है प्लेजर प्लस एक्सटेक। और जो फोर्थ है मेस्ट्रो एज 125 एक्सटेक, ये भी आपको स्कूटर में देखने को मिलने वाला है। एंड जो लास्ट है वो है एक्सट्रीम 200S 4V। सबसे पहला यहाँ पे आप एक मोटा मोटी मैं आपको एक हिसाब बता देता हूँ कि यहाँ पे आपको जो इंटरनल है उसमें ज़्यादा कुछ चेंज आपको देखने को नहीं मिलेगा। इंटरनल और एक्सटर्नल में मतलब बाहरी और अंदरूनी जो भी चेंजेस है वो बिल्कुल ज़्यादा कुछ खास चेंज नहीं किया गया। सबसे बड़ा चेंज यहाँ पे आपको फोर we जो इंजन है वो देखने को मिलेगा। मतलब पहले जो जिसमें टू we आता था उसमें अब आपको फोर वेल्व वाला इंजन देखने को मिलेगा, जिससे थोड़ा ये रिफाइन हो जाता है और पावर भी इसमें थोड़ा सा बढ़ जाता है। सबसे पहले अगर हम बात करें एक्सपल्स टू हंड्रेड फोर we, तो इसमें सबसे पहले आपको बता दूँ कि पहले जो टू वेल्व वाला इंजन आता था, अब इसमें आपको फोर वेल्व वाला इंजन देखने को मिलेगा। साथ ही इसमें पाँच स्पीड आपको गियर बॉक्स देखने को मिलेगा। इंजन आपको सेम देखने को मिलेगा, one ninety nine point six C C का सिंगल सिलेंडर वाला इंजन देखने को मिलेगा। साथ ही अगर जो नया इसका आने वाला है टू हंड्रेड फोर we, इसमें जो है पिलियन के साथ टेस्ट राइड के टाइम देखा गया है, जिसमें एक सौ बारह पे ये क्रूज करते हुए नज़र आ रही है। मतलब आपको इसमें क्रूजिंग स्पीड भी अच्छा खासा मिलने वाला है। इसमें अभी जो नया एक्सपल्स टू हंड्रेड फोर we आ रहा है, इसमें आपको बीस से इक्कीस पी एस का पावर भी मिलने वाला है, जबकि पहले अठारह बी एच पी का पावर मिलता था। तो ये कुछ आपको चेंज देखने को मिलेगा। साथ ही इसका जो फ्रंट का फेंडर देखेंगे तो वहाँ पे आपको ब्लू कलर का स्कीम देखने को मिलेगा। और इसके एक्सपेंड फ्यूल टैंक पे आप देख सकते हैं टू हंड्रेड लिखा हुआ मिल जाता है। साइड बॉक्स पे आपको बड़ा सा एच का स्टिकर देखने को मिल जाएगा जो कि हीरो का है। साथ ही इसमें और मैं आपको बता दूं कि इसमें कंपनी है कि ऑप्शनल में इसका रिले किट भी लॉन्च कर रही है, जो आपको फोर we के साथ आ जाएगा। इसका अलग से प्राइस लगता है। और यहाँ पे और एक छोटा सा अपडेट है जो कि है कि इसमें आपको दो कलर स्कीम देखने को मिलेगा। एक तो आपको मिल जाता है ब्लू और वाइट वाला ऑप्शन, और सेकंड जो है एक में मिलेगा आपको ब्लू और ब्लैक का डुअल टोन वाला कलर स्कीम। अब प्राइसिंग के बारे में बात करें तो यहाँ पे जो इसका एक्स शोरूम प्राइस है वो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि एक लाख इक्कीस हज़ार इसका एक्स शोरूम प्राइस होने वाला है। तो हालांकि अभी जो है कि ये कुछ चेंजें ही अभी निकल के सामने आया है, ऑफिशियल क्या कुछ होने वाला है ये तो कंफर्म उसी टाइम पता चलेगा। बट जो भी मैं बता रहा हूँ ये आप मान के चलिए कि एट्टी टू नाइन्टी परसेंट ये चीज़ें सही होने वाली है।
साथ ही इसके कुछ और फीचर के बारे में बात करें तो इसमें आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिल जाता है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का ऑप्शन मिल जाता है, टर्न बाय टर्न नेविगेशन मिल जाएगा, एलईडी हेडलाइट मिल जाएगा, LED tail light, single channel ABS भी आपको इसमें मिल जाएगा और फ्रंट और रियर दोनों में आपको डिस्क देखने को मिल जाता है। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फोर्क ही देखने को मिलेगा और रियर में जो है सस्पेंशन वो प्रीलोड एडजस्टेबल मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल कहने का मतलब है कि आपको बिल्कुल चीज़ें सेम मिल रहा है, बस इसमें आपको कुछ न्यू फीचर देखने को मिल जाएगा और इसमें आपको थोड़ा सा ज़्यादा पावर देखने को मिल जाएगा। साथ ही रिले किट भी इसका कंपनी ने लॉन्च किया है। तो ये कुछ है इस बाइक में आपको देखने को मिलेगा। सेकंड अगर हम बात करते हैं हीरो की प्लेजर प्लस एक्सटेक, जो कि ये है 110 सीसी की एक्सटेक इसका कंपनी ने नाम रखा। तो जैसा कि एक्सटेक से आपको पहले भी पता हो चुका होगा कि ग्लैमर की एक्सटेक है, जिसमें अभी के हिसाब से 125 सीसी के हिसाब से हीरो कंपनी ने जो दिया था फीचर काफ़ी ज़्यादा दिया था, जिसमें आपको turn by turn navigation, digital instrument console, side stand, मतलब काफ़ी सारा फीचर आपको उसमें देखने को मिल जाता है, एलईडी हेडलाइट। तो इसमें भी आपको सेम वही चीज़ें देखने को मिलने वाली है, जैसा कि अभी आपने कंपनी ने है कि इसका टीज़र भी आउट किया है, जिसमें आप देख सकते हैं कि दो आपको डीआरएल देखने को मिल जाता है और एलईडी हेडलाइट भी आपको देखने को मिल जाता है। और थोड़ा सा नीचे अगर आप चलते हैं तो नीचे साइड में आपको इसका इंडिकेटर भी देखने को मिल जाता है, जो कि बल्ब में दिया गया है। साथ ही जैसा कि पहले लुक था और लुक बिल्कुल वैसा ही रखा गया, लुक में कोई चेंज नहीं किया गया है। इसमें थोड़ा सा आपको येलो कलर देखने को मिल जाएगा और जो क्रोम का फिनिशिंग है वो देखने को मिल जाएगा, जो कि थोड़ा सा प्रीमियम इसमें बनाता है। साथ ही ये ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ आ जाता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कॉल अलर्ट, मैसेज अलर्ट, तो ये सारा चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिल जाता है। कलर स्कीम में आपको येलो एक नया कलर स्कीम इसमें देखने को मिल जाता है। साथ ही इसका जो एग्जॉस्ट के पास देखेंगे तो जो हीट सील्ड है वो भी देखने को मिला क्रोम फिनिशिंग में। और यहाँ पे जो रियर व्यू मिरर जो है यहाँ पे भी आपको क्रोम का फिनिशिंग देखने को मिलेगा और कुछ यूनिक सा डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ है जो बाकी इसमें जो डिज़ाइन है और जो स्टिकरिंग और थ्री डी में जो लोगो वगैरह दिया गया वो बिल्कुल पहले की तरह ही सेम रखा गया है। तो इसमें जो फीचर होने वाला है वो ग्लैमर की एक्सटेक टाइप का ही फीचर होने वाला है, क्योंकि कंपनी जो है सब में अपग्रेड कर रही है, क्योंकि ये फीचर होना भी काफ़ी अच्छा है, जिसमें आपको साइड स्टैंड सेंसर वाला भी सब कुछ इसमें मिल जाता है। तो ये चीज़ें इसमें होने वाली है। साथ ही इसमें मैं बता दूँ, इसमें आपको 110.9 सीसी का single cylinder air cooled OSC वाला फोर वेल्व वाला एफआई इंजन देखने को मिल जाता है, जो ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन पे काम करता है। ओवरऑल जो लुक है वो सेम रहेगा, एलईडी हेडलाइट मिल जाता है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाता है। इसका जो लेंथ है वो बिल्कुल सेम रहेगा, one seven six nine M M, width है सात सौ चार एम एम, व्हील बेस आपका होने वाला है बारह सौ अड़तीस एम एम, ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ पचपन एम एम होने वाला है। और वहीं इसके कार्बोरेट की बात करें तो एक सौ छः के जी का इसका कार्बोरेट होने वाला है। फ्यूल टैंक आपको फोर पॉइंट एट लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाता है। तो ये हो गया सेकेंड। और जो थर्ड बात करें एक्सट्रीम वन सिक्सटी आर, तो इसमें आप देख सकते हैं कि ब्लैक कलर इसमें आपको नया देखने को मिल रहा है। साथ ही इसमें ग्रेवरेल आपको देखने को मिल जाएगा और हल्का फुल्का इसमें आपको चेंज देखने को मिला। बाकी इसमें जो है पावर वगैरह बिल्कुल सेम रहने वाला है। इसमें नया कलर ऐड किया गया है, ग्रेवलर ऐड किया गया है और सीट में भी थोड़ा सा चेंज देखने को मिलने वाला है। हालांकि ये जो है डीलरशिप के पास एक ही इमेज आया है और भी कुछ इमेज आता है या ऑफिशियल जो भी टीजर आउट होता है उससे हमें कुछ और भी इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। और वहीं मेस्ट्रो एज की बात करें तो इसमें भी आपको सेम वही फीचर देखने को मिलने वाला है जो कि ग्लैमर एक्सटेक में मिलने वाला है। बाकी अभी इसका कोई भी ऑफिशियल और भी इमेज आउट नहीं हुआ है या टीजर भी आउट नहीं हुआ है। ये डीलरशिप के पास स्पाइस शॉट्स के थ्रू ही मैं इसको बता रहा हूँ। जैसे और भी कोई डिटेल आएगा तो उसके बारे में आपको बता देता हूँ यहाँ पे। और बात करें हीरो की एक्सट्रीम 200 S 4V, इसको एक भी एक टेस्टिंग के दौरान स्पाइस शॉट इसका आउट हुआ है। ओवरऑल लुक तो देखने में बिल्कुल सेम लग रहा है। यहाँ पे आपको पेट्रोल टैंक में थोड़ा सा चेंज देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपको रेड कलर ऑप्शन देखने को मिल जाता है, बाकी में आपको ब्लैक कलर ऑप्शन देखने को मिल जाता है। हालांकि इस पर मीडिया रिपोर्ट के माने तो इसमें भी कुछ ज़्यादा चीज़ें नहीं बताया जा रहा, तो मैं अपनी तरफ से उसको तो आपको गलत इन्फॉर्मेशन नहीं देना चाहूँगा। तो जैसे भी इसके बारे में और भी कुछ अपडेट आता है तो वो मैं आपको बता दूंगा। बट अगर वहीं इसके लॉन्चिंग की बात करें कि इन सब का लॉन्च कब होने वाला है, तो कम आ, कुछ मीडिया रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि 6 अक्टूबर के दिन इसको लॉन्च किया जाने वाला है कंपनी की तरफ से। बाकी जो ऑफिशियल ऐसा अपडेट आ रहा है तो उसमें बताया जा रहा है कि दिवाली तक इनको लॉन्च किया जाने वाला है। तो ये कुछ पांच आपको बाइक और स्कूटर देखने को मिलने वाले हैं इस दिवाली, इस मंथ में आपको ये चीज़ें लॉन्च होते हुए दिख जाएगी हीरो की तरफ से। अभी टीज़र जो जारी किया गया वो भी आप देख सकते हैं। बाकी इंस्टाग्राम पे अपडेट रहिए या फिर आप जो भी टीज़र आउट होते रहेगा मैं अपलोड करके आप लोगों को अपडेट करते रहूँगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। चलिए मिलते किसी और वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए RIDE WITH BIKE.